सब्सक्राइब कीजिए टेकनिकल हीरो योट्यूब चैनल को और बेल आइकन पे भी क्लिख करें ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलती रहें है घाज वेलकम पेक टू टेकनिकल हीरो योट्यूब चैनल तो guys आज की इस वीडियो में मैं आपको best earning application की AIA file दूँगा और ये अब तक की सबसे best earning application की AIA file है इस AIA file से आप अपना खुद का earning application बना सकते हैं और उसमें अपनी AdMob की ads लगा के earning भी कर सकते हैं और उस application का कैसा interface और कैसे वो काम करती है वो मैं आपको इंट्रो के बाद बता दूँगा तो बिना time waste की वीडियो को शुरू करते हैं तो guys ये वो application है जिसकी AIA file मैं आज आपको इस वीडियो में दूँगा तो AIA file की link मैंने आलड़ी वीडियो की description में रखिया वहाँ से जाके इस AIA file को download करके अपनी खुद की application बना सकते हैं और मैं यह से open करके आपको इसका interface बता देता हूँ जैसे आपके यहां पे splash screen दिख रही आपको blue color की तो यहां पे आप कोई भी splash screen लगा सकते हैं कोई भी color की यहां कोई भी image जहां पे आप अपनी लगा सकते हैं तो जैसे आप इसे open करोगे यहां पे मैंने इसमें international ads भी लगा दिया है तो यह मेरी AIA file नहीं है यह अंकित परदान की AIA file है तो उन्होंने यह अपने चैनल पर यह AIA file दी थी तो मैंने इसमें थोड़ी और ads लगा दिया है तो इस AIA application में बहुत सी ads हैं जिससे कि आपका CTR में रहेगा और आपकी earning भी ज्यादा होगे क्यूंकि आगर आपके impression ज्यादा होगे तो आपका automatic CPC increase होगा और earning भी ज्यादा होगे तो इस तरीके का interface है यहाँ पर आपको subscribe data और more apps का button मिल जाता है यहाँ पर आपने links डाल सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर अपना subscribe का button डाला हुआ है तो मेरा चैनल ओपनों का technical hero तो यहाँ पर आप अपना चैनल का link डाल सकते हैं जो भी आपका channel है यहाँ फिर more apps आपक store पर apps upload की है तो इस तरीके interface है यहाँ पर आपको इसका sidebar भी मिल जाते हैं यहाँ पर आपको सारे options मिल जाते हैं टूडे माइनिंग बालेट माइन नोटिफिकेशन रेफरेंड राइट क्योरी तो यहाँ पर आपको सिर्फ अपनी add code change करने हैं और साथ में आपको यहाँ प आपको वीडियो की description में दी हुई है तो जैसे आप यहाँ पर टूडे माइनिंग पर क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पर wallet open हो जाएगा sorry wallet यह task open हो जाएगा तो यहाँ पर capture code एक ready हो जाएगा create हो जाएगा आपको यह capture code यहाँ पर insert करना है तो मैंने हर page पर एक इंटर्शियल आड रख्यों यह आप बढ़ा भी सकता है और कम भी कर सकता है वैसे इसमें आल्रेडी बहुत सी ads है तो आपका CTR है वो control में रहेगा CPC भी increase होगा और earning भी increase होगी तो यहाँसे मैं यहाँ capture code एक insert कर ले तो मैं आपको बताता हूँ यह किस तरीके से काम करता है तो मैंने यहाँ पर यह capture code insert कर लिया उसके बाद मैं simply यहाँ पर submit बटन पर क्लिक कर दूँगा तो यहाँसे मैं submit बटन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बहुत सी इंटर्शियल एड लोड होना शु हो चुकी है तो आपको simply इने back button से यहाँ पर आपको क्रास का button मिल जाता है तो इससे आपने इने close करते रहे हैं तो यहाँ पर बहुत सी ads है और बहुत सी ads आती भी रहेंगी यहसे आप देखते रहे हो यहाँ पर एक बार है तो यह बार जब full complete हो जाएगी तो यहाँ पर आ इना किसी VPN को यूज किये तो इस यह फाइल से आप अपने editing करके अपना app बना सकते हैं और उसे play store में डाल सकते हैं यह complete होगा उसके बाद ही complete button पर click होगा मैं यहाँ पर देखो complete button पर click कर रहा हूं बट complete button पर click नहीं हो रहा है जब तक यह पूरी बार complete नहीं हो जाएगी औ अब तक आपका complete button पर click नहीं होगा तो बहुत ही अच्छी application है यह मैं अभी इसे close कर देता हूं यहां से यह task करना सकते हैं पेटियम ट्रांसफर पर click करके यहां फिर आप 399 का अगर रिचार्ज लगाना चाहिए तो वह भी आप स्लेक्ट करके इसमें लगा सकते हैं और इसमें फीचर है राइट क्यूरी का तो यह काफी अच्छा फीचर है क्योंकि इसमें आप गर आपको जो जिसने अफ का इंस्टाल किये हैं जिसको अपना पो आपसे पूछना हएर यहां को यह अपकर आपसे बात करना चाहता तो वह सब्सक्राइब है ऑपके इसमें लिख देगा गार जाए सारी डिटेल आपके convention आजायगी तो आपको firebase के link change करने पड़ेंगे तब ही आएगी अगर आप change नहीं करोगे तो नहीं आएगी obviously तो यहां पर referend earn का भी option मिला आपको यहां पर referend earn करके भी earn कर सकते हैं जिसको भी आप अपनी application दोगे इसमें editing करके तो बहुत ही simply आपने इसमें editing करने आपने सिर्फ ad course और firebase का link change करना और अगर आप अच्छी से editing कर सकते हैं तो कर लीजिए जैसे web editing इसमें करना चाहिए तो यह आपको यहां पर deals का button मिल जाता है इसमें एक link था वो मैंने remove कर दिया आप यहां पर कोई भी link रख सकते हो यहां यहां पर अगर आप अपने channel का अपने facebook का यहां कुछ भी आप इसमें यहां link डालना चाहते हैं ओपर deal को change कर दीजिए यहां पर आप लिख दीजिए यहां Facebook यहां YouTube कुछ भी आप लिख दीजिए deal की जगह और अपना link डाल दीजिए वहां पर web viewer में यहां यह file जो मैंने description description में दीए वहां पर आप download करके web viewer में अपना link डाल दीजिए तो वही यहां से open होगा तो एक बटन आपको यहां पर contact us का मिल जाता है यहां पर लिख सकते हैं अपनी email अपना WhatsApp नमबर यहां पर लिख सकते हैं तो बहुत ही simple है इस AIA file को edit करना कुछ खास नहीं है लेकिन AIA file बहुत ही अच्छी और बहुत ही अच्छी application बनेगी इसमें आपको सिर्फ firebase और ads के link चेंज कर दो design चेंज करना चाहूँ कर सकते हो तो वह भी कर लो यहां पर my notifications आपको मिल जाती है कुछ भी यहां पर change कर सकते हो आप लिख सकते हो जो भी लिखना हो तो यहां पर एक bell का icon मिल जाता है आपको जैसे आप इस पर click करोगे था एक bell की sound आ जाएगी तो इस तरीके का इस app का interface है यह यह फाइल की link मैंने वीडियो की description में आपको दी हुई है तो अगर यह app और यह यह फाइल आपको पसंद आए तो इस वीडियो को like जूर करना और चैनल को subscribe भी करना वह भी बहुत सी AIA file मैंने अलड़ी अपने चैनल पर दी हुई है तो आप जाके चेक कर सकते हैं यहां फिर मैंने playlist भी अलग से बना यूई है AIA files करके नाम दिया उसको तो आप playlist में जाके चेक करो AIA files playlist है तो वहां पर आपको बहुत सी AIA files मिल जाएंगी अलग-अलग websites की तो यह AIA file API builder कि आप API builder में इसे upload करके अपनी editing करके बना सकते हैं तो जैसे आप यहां पर back button प्रेस करोगे इसकी home में तो आपको एक मिल जाता जो भी pop-up आ जाता है कि आप exit करना चाहते हैं कि नहीं तो यह simple interface है आप इसे edit करके अपनी AIA file बना सकते हैं तो अगर आपको वीडि में तब तेले गुडबाए दन्यवाद